हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही Useful tips and tricks लेकर आई हूँ। बहुत ही कमाल के टिप्स हैं जो आपके बहुत काम आने वाले हैं, तो वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। ऐसे टिप्स आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे, तो चलिए देखते हैं अमेजिंग से टिप्स। हमारी पहली टिप है क्लोज हुक्स को लेकर। सभी के घरों में चुटकियां तो होती ही हैं, कपड़ों को गिरने से, गंदे होने से बचाने के लिए क्लोज हुक्स लगाते हैं। इसका और भी यूज़ कैसे हो सकता है इस वीडियो में देखेंगे। कुछ चुटकियां लेंगे और एक हैंगर ले लेंगे एल्युमिनियम का और इस तरह से खोल देंगे। एक एक करके सारी चुटकियां इसमें डाल देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब इसको अटैच कर देंगे और बंद कर देंगे। जो छोटे छोटे कपड़े, बच्चों के कपड़े, रुमाल इधर उधर गिर जाते हैं या बच्चों की सॉक्स छोटे छोटे ऐसे इसमें टांग सकते हैं, या फिर धूप में सुखाना हो तो भी सुखा सकते हैं। आपको बाज़ार से कोई भी ऑर्गेनाइज़र लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कई बार ऐसा होता है कि वार्डरोब तो होती ही है पर कपड़े ही इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि ऑर्गेनाइज़ करना मुश्किल हो जाता है। जब भी हम मफलर चुन्नियाँ निकालने लगते हैं तो एक निकालने की वजह से सारी बिखर सी जाती है, चार चार चुन्नियाँ नीचे गिर जाती है। तो आप क्या करेंगे, आपके पास चूड़ियाँ तो होती ही हैं, चूड़ियाँ पुरानी हो या नहीं कोई भी ले लीजिएगा, हर चूड़ी में एक एक चुन्नी डाल दीजिए जिससे कोई दिक्कत ना हो और ईज़िली निकाल लें। इस तरीके से मैंने सारी चुन्नियों को इस बैंगल्स में फिट कर दिया है। अब क्या करेंगे, एक एल्युमिनियम का हैंगर ले लेंगे, सारी चूड़ियों को हैंगर में डाल दूंगी। आप चाहें तो चूड़ियों को सेलो टेप से फिक्स भी कर सकते हैं और वार्डरोब की साइड में अटैच कर देंगे। सारे मफलर चुन्नियाँ आराम से निकाल सकते हैं, या फिर आप वार्डरोब की साइड में भी लगा सकते हैं। डबल टेप वाला नॉब अटैच कर देंगे और हैंगर को ऐसे भी आप टांग सकते हैं। तो चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। कई बार ऐसा होता है कि हमें थोड़े से आटे की ज़रूरत पड़ती है। आटा हम गूंथने लगते हैं, छानते वक्त आटा इधर उधर गिर जाता है साइड्स पर। अगर एक गिलास में आटा लेकर इस तरह से छानेंगे तो आटा बिल्कुल भी बर्तन के बाहर इधर उधर नहीं गिरेगा। ये देखिए कुछ इस तरह से बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी आटा गूंथने वक्त। कभी-कभी हमारे पास अदरक लहसुन कूटने वाली नहीं होती कोई भी चीज़, तो आप इस तरह से एक गिलास में अदरक लहसुन डालकर एक बेलन की हेल्प से भी कूट सकते हैं, बिल्कुल भी बाहर नहीं गिरेगा और आराम से इसे कूट सकते हैं। नेक्स्ट टिप, मसाले वाले डिब्बे जो खाली हो जाते हैं उन्हें फेंकिएगा मत। डिब्बे को इस तरह से तीन कॉर्नर काट देंगे और एक ऐसे ही रहने देंगे। इनको हम फ्रिज की साइड में इस तरह से क्लोथ हुक्स की हेल्प से अटैच कर सकते हैं और छोटे छोटे पैकेट्स चिल्ली फ्लेक्स वाले, ओरिगेनो वाले पाउच इसमें डाल सकते हैं और छोटे पाउच भी इस तरह से लगा सकते हैं। इससे स्पेस भी बच जाएगी और चीज़ें भी स्टोर हो जाएगी। अगला जुगाड़ हमारा सुई में धागा डालने को लेकर है। अगर आई साइट वीक है तो आप छोटे से छोटे होल वाली सुई में धागा कैसे डाल सकते हैं, ये देखिएगा। एक कोई भी पेपर का पीस ले लीजिएगा और फोल्ड करके उसमें इस तरह से बीच में धागा रखेंगे और जो कॉर्नर है तीखे वाला वो सुई में डालेंगे और पेपर को इस तरह से खींच लेंगे। ये देखिए, इस तरह से कमज़ोर से कमज़ोर नज़र वाले भी सुई में धागा डाल सकते हैं। जब हम कभी सिप्पी सितारे वाले कपड़े प्रेस करने लगते हैं, ऊपर रुमाल रख कर करते हैं ताकि हमारे बढ़िया कपड़े ख़राब ना हो। बार बार रुमाल रखने की बजाय आप प्रेस में इस तरह से हैंकी को बांध सकते हैं, फिर आप आराम से कपड़ों को प्रेस कीजिएगा, कोई भी झंझट नहीं है। तो फ्रेंड्स, कैसे लगे मेरे छोटे छोटे टिप्स? अगर आपको मेरे ये टिप्स थोड़े से भी अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching my video.